अरविंद Kejriwal जो कभी दिल्ली का बेटा बताया करते थे, वो आज हेलीकॉप्टर में घूम रहे हैं, क्या राय रखते हैं आप?
देखिए, आम इंसान, आम aamaadmiparty नहीं, खास आदमी पार्टी बन चुकी है भैया। जिनके खानदान में किसी ने गाड़ी नहीं देखी थी ना, उनका लड़का आज हवाई जहाज में घूम रहा है, प्राइवेट जेट में घूम रहा है, और अपना छोड़िए पंजाब के सीएम का हेलीकॉप्टर यूज करता है। आप बताइए, खुद पूर्ण राज्य की सरकार में नहीं है, लेकिन जहां पूर्ण राज्य की सरकार है उधर एक काम नहीं कर पाता। सिर्फ उसका एक मुद्दा होता है, एलजी को बोलो, एलजी पे डाल दो, एलजी पे डाल दो। जैसे एक निकम्मी औलाद होती है, वो दो भाई होंगे, वो एक भाई बहुत समझदार होगा, अच्छा काम करता होगा, एक निकम्मा होगा Kejriwal की तरह। वो निकम्मा भाई कुछ भी करेगा ना, अपना निकम्मापन जब पकड़ा जाएगा तो बड़े भाई पे डाल देगा। यही काम इसका है कि एलजी साहब समझ लो बड़े भाई है, Kejriwal वो निकम्मा लड़का है, इसने जो गलत काम करना है उसका सारा टीकरा एलजी पे फोड़ देना है, मोदी पे फोड़ देना है। अरे मोदी और योगी तेरे को घर बनाने से नहीं रोकते, तुम्हारे विधायकों की सैलरी डबल करने से नहीं रोकते, तुम्हें कहते हैं ये जो अपने जेट जब निकलते हैं तुम्हारे हेलीकॉप्टरों की तादादें इनको नहीं रोकते हैं, और तुम्हारे विज्ञापन को बनाने से नहीं रोकते, तुम्हारे गाड़ियों के काफिले को नहीं रोकते, लेकिन जहां आम इंसान के काम करने की बात आती है वहां रोक देते हैं। तो मूर्ख बना किसको रहे हो? मत लो अपनी गाड़ियों का काफिला, उस पैसे से सीवर लाइन डलवाओ, मत लो हेलीकॉप्टरों की यात्रा, उस पैसे से जो है पार्कों का सुंदरीकरण करो, मत लो आलीशान बंगले पचपन सौ पचपन सौ करोड़ के लाखों रुपए के पर्दे मत लगाओ, गरीबों के मकान पक्के कराओ झुग्गी झोपड़ी के। ये वही Kejriwal है जो आए थे 2013 अक्टूबर, और डेट भी आपको बताता हूँ 27 अक्टूबर। इन्होंने एक इंटरव्यू दिया, ट्वीट करके बोला कि भैया मेरी तो छाती जलती है, जहां दिल्ली की आबादी में 40% जनता झुग्गी झोपड़ी में रहती है, वहां दिल्ली की सीएम शीला दीक्षित 20-20 एसी लगा करके बैठी है। इसका बिल कौन भरता होगा? क्या जरूरत है एक नेता को आलीशान बंगले में रहने की? अपने इतने 15-15 कमरों के घरों में एक अकेली महिला क्या करती है? उसमें और लोगों को बसाओ। आज देख लीजिए Kejriwal जी को, ये छह बंदों के अलावा किसी सातवें बंदे को घर में नहीं घुसने देते, और कोई अपनी पीड़ा लेके चली जाए तो चाहे महिला हो चाहे पुरुष पिट के आता है। स्वाति मालीवाल देख लो, जो कल तक और महिलाओं को बचा रही थी, वो खुद सेव नहीं थी सीएम हाउस में।
जो आ, महिला सम्मान की बात करते थे, महिलाओं के लिए बस फ्री करते थे, उन्हीं के रेसिडेंस में एक महिला पीट कर आती है।
और छोटी मोटी महिला नहीं सर, उसने कितनी महिलाओं को न्याय दिला दिया। जीपी रोड एक जगह है जहां पे वेश्याकरण चलता है, उधर से कितनी महिलाओं को आजाद कराया उसने। हर महिला के लिए धरनों पे बैठ गई वो, जंतर मंतर पे जाके, राजघाट पे। अब वो अपने लिए न्याय मांग रही है तो उसकी न्याय देने वाला कोई नहीं है। आप बताइए, उसको कहते हैं रिजाइन दो। उसका संजय सिंह आके कहता है कि गलत हुआ है, हम एक्सेप्ट करते हैं, उस पर कार्रवाई होगी। दो दिन बाद Kejriwal जी से क्या मीटिंग होती है? अपने असिस्टेंट को नहीं भगाया जाता, अपने पीए को नहीं भगाया जाता, उस महिला का अपमान करके निकाल दिया जाता है। ये है Kejriwal जी। और जो कहते हैं मैं दिल्ली का बेटा, दिल्ली का भाई, मैं हिसार का लड़का, जिस भी राज्य में जाते हैं लात खा के आते हैं। ये दिल्ली में भी सर दस साल हो गए इनको। जब दस साल पहले आए थे ना, हमने इनकी तुलना करी थी नायक पिक्चर के अनिल कपूर से। दस साल बाद पता चला ये अमरीश पुरी का भी बाप निकला।
इसने दिल्ली को वो डुबो डाला, इसने दिल्ली को वो हाल कर दिया कि भैया इतना तो बुरा हाल समझ लो, जब अंग्रेज शासन करते थे तब नहीं था दिल्ली का। आप पिछली फोटो उठा लो ब्लैक एंड व्हाइट, उसमें भी दिल्ली इतनी उभरती खुली डुल्ली दिखती थी। आज घरों में पानी मिलेगा, आपकी फैक्ट्री में पानी मिलेगा, आपके ऑफिस में पानी मिलेगा, ये फ्री पानी इन्होंने दिया है। आप बताइए, कचरा वाला अभी तीन बच्चों की हत्या हो गई, कह रहे हैं वो बेसमेंट में क्यों चला रहा था।
कचड़े वाले।
अरे वो बेसमेंट में चला रहा था वो अलग चीज है, लीगल इलीगल, लेकिन वो पानी बेसमेंट में घुस कैसे गया, वो सड़क पे इतना जल भराव हुआ कैसे? वो Kejriwal जी का निकम्मापन था, क्योंकि वहां की आरडब्ल्यूए, वहां के संगठन, वहां के लोग कह रहे थे कि सीवरों की सफाई शुरू कर दो, मानसून आ गया। इनके मंत्रियों ने, इनके नेताओं ने एक नहीं सुनी, उसका खामियाजा यह हुआ तीन बच्चों को अपनी जान देनी पड़ी। उसके बाद एक बच्चा अपने रूम पे जा रहा है, सड़क क्रॉस करने के लिए गेट पकड़ता है, गेट में करंट लग के मर जाता है। ये दोषी कौन है? ये Kejriwal सरकार है। जो Kejriwal कहता था ना मैं दिल्ली का मालिक हूं, मैं दिल्ली का मालिक हूं। हमारे प्रधानमंत्री मोदी ने आज तक नहीं कहा, तीन बार प्रधानमंत्री हो गए, वो कहता है मैं सेवक हूं। वो प्रधानमंत्री जो सर्वोच्च सम्मान विदेशों में डंका बजा रहे हैं, जिनको हर एक बंदा अपने दिल में बसा करके बैठा है, वो कहते हैं मैं प्रधान सेवक हूं, सेवक बन के काम करूंगा। ये जुम्मा जुम्मा इसको सात साल दस साल नहीं हुआ था, ये कहता था दिल्ली के मालिक हम है इसी विधानसभा में। अब दिल्ली के मालिक ने दिल्ली का हाल क्या कर दिया, आप देख लीजिए।
अच्छा, जो महिला के सम्मान नहीं करते हैं उनकी तुलना जो अभी वर्तमान मुख्यमंत्री हैं Atishi marlena, भगवान राम से तुलना करती है कि हम भरत की तरह खड़ाव रख के दिल्ली पर शासन कर रहे हैं। तो जो महिला सम्मान नहीं कर सकते वो उनके लिए ऐसे शब्द आपको अच्छे लगते?
रावण से तुलना करती तब तो समझ भी आता, क्योंकि मेघनाथ और कुंभकर्ण की भी औकात नहीं थी रावण को हटा के गद्दी पे बैठ जाए। वो तो रावण का ही शासनकाल था। प्रभु श्री राम से कर रहे हो, जिसकी नानी कह रही थी राम मंदिर मत बनाओ किसी की बाबरी तोड़ के, है जो मौलानाओं को पैसा बांटता है और पुजारी की समय आंखें बंद हो जाती है, उनकी तुलना आप संत से और राम जी से कर रहे हो, अपने आप को भरत कह रहे हो, डूब के मर जाओ। तुमने राम जी के लिए क्या किया यही बता दो। जेल से छूटते हो तुम्हें हनुमान मंदिर याद आता है सीपी का, वहां जाते हुए पुजारी नजर नहीं आता कि भैया मौलाना को तो मैं दे रहा हूँ सौ सौ करोड़ रुपया वक्फ बोर्ड को दे रहा हूँ, और अपना प्रवक्ता के तौर पे बोल भी रहा हूँ कि जब तक ये Kejriwal सरकार है वक्फ बोर्ड को पैसे की कमी नहीं होने देंगे। और मुझे आप बढ़ाओ, मुझे वोट दो, मैं अंबानी का जो घर है उसको भी खाली करा दूंगा वक्फ बोर्ड के लिए। बताइए, इसको ये पुजारी समझ में नहीं आए। वो लाखों लोग जो घंटों के लाइन में लग के दर्शन करते हैं वो नजर नहीं आए, लेकिन Kejriwal जी आ रहे हैं, उनका काफिला आ रहा है, दिल्ली के सीएम है, दिल्ली का बेटा, इन्हें पहले जान दो। तो ऐसा नेता दिल्ली को ना पहले चाहिए था ना आज चाहिए था। शीला दीक्षित तीन टाइम की मुख्यमंत्री रही थी, उन्होंने भी जब दो टाइम बहुत अच्छे काम करे चल रहे थे, तीसरे कार्यकाल में जब उनके भ्रष्टाचार का अंत हो गया था ना, तो इसी दिल्ली की जनता ने इनको यहाँ से भगाया था। और Kejriwal जी को इसलिए चुना था कि ये एक उभरता चेहरा है और इनके पीछे अन्ना जी का हाथ है। अगर अन्ना जी पीछे ना होते तो मेरे को लगता है खेतों के अंदर हिसार में जाके अपने घर के खेतों में गन्ना बेच रहा होता ये।
अच्छा, जो नेता जेल से निकलते हैं तो पटाखों की बौछार हो जाती है, जब दिवाली आती है तो पटाखे बैन हो जाते हैं, पॉल्यूशन दिल्ली में बढ़ जाता है।
तो ये दोहरी रवैया, दोगली राजनीति जो है इन नेताओं की, क्या राय रखते हैं आप? क्योंकि दिल्ली में पटाखे जनवरी तक बैन कर दिया गया।
मैं तो कह रहा हूं ना कि ये खासता हुआ खुद आया था, पूरी दिल्ली को खसा गया। हमारी सरकार पंजाब में बना दो, परालियां बंद करा देंगे, हरियाणा में परालियां बंद करा देंगे। जब सरकार पंजाब में बन गई तो पंजाब तो पराली जलाता ही नहीं है, हरियाणा से आता है। बेवकूफ की बनाने की राजनीति Kejriwal जी से अच्छी कोई नहीं कर सकता। मैं कह रहा हूं कि बड़े बड़े धुरंधर, मतलब समझ लो गांधी परिवार वो भी Kejriwal के आगे फेल है, मुलायम सिंह यादव का परिवार वो भी Kejriwal के आगे फेल है, लालू प्रसाद यादव भी Kejriwal के आगे फेल है, क्योंकि ये जनता को ऐसा लट्टू घुमा के अपना वो करता है ना कि आप इसको पहचान नहीं सकते। सारी दुनिया कह रही, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया, सबने कह दिया, इसने खुद कहा कि किसी नेता के ऊपर आरोप लगे उसे इस्तीफा देगा हमारा, नहीं दिया। सारी विपक्ष बोल रहा, सारी जनता बोल रही भाई इस्तीफा दे, तू जेल में है, कोई और दिल्ली को संभाले, इसने इस्तीफा नहीं दिया। जब सुप्रीम कोर्ट ने जमानत दी शर्तों के तौर पे, तब इसको याद आया भाई तीन महीने रह गए, इन्होंने तो दिल्ली के बेटे को सात सीटें नहीं दी, सात में से एक तो देते दिल्ली में, एक भी नहीं दी। इसकी मतलब कि दिल्ली की जनता का मन बदल चुका है।
जेल से निकलने के बाद Kejriwal का इस्तीफा आना, इसको आप कैसे देखते हैं? क्या पॉलिटिकल प्रेशर था या फिर कोई साजिश, या फिर चुनाव आ रहे हैं उसको लेकर कुछ षड्यंत्र चल रहा है?
साजिश, षड्यंत्र ही था ये। अब ये Kejriwal जी, अभी किसी, मैं दिल्ली का हूँ, हमने अपने इलाके में Kejriwal जी को आज तक नहीं देखा, इनके खुद के विधायकों को आज तक नहीं देखा। 28 जनवरी को हमारे घर बारिश आई थी, हमारी कॉलोनी के अंदर, मेरे घरों में अंदर फर्नीचर खराब हो गया था, डूब गया था, मैं विद प्रूफ आपको दिखा सकता हूँ, लेकिन इनका कोई विधायक नहीं पनपा। हमने कहा सुपर सक्कर ट्रक भिजवा दो, टैंक भिजवा दो, नहीं भिजवाए, डूब गया हमारा पूरी कॉलोनी का नुकसान हो गया, ये नहीं है। अब ये क्या करेंगे, अब चुनाव आ गए, इनको पता है दिल्ली की जनता का मन बदल चुका है, कांग्रेस को देख लिया, इसको देख लिया, भाजपा की तरफ जाने लगी है, क्योंकि 2004 के बाद भाजपा ने आई नहीं दिल्ली के अंदर। अब भाजपा पे विश्वास है क्योंकि मोदी है तो मुमकिन है, योगी है तो मुमकिन है। अब दिल्ली के अंदर भाजपा की सरकार बनने जा रही है, अब ये देख लेना। और ये दोबारा हिसार के अंदर खेती बाड़ी करता नजर आएगा, जो अन्ना के भरोसे आया था वो हिसार में गन्ना बेचता नजर आएगा। क्यों
अच्छा, Kejriwal कहते थे कि यमुना की हम सफाई करवा देंगे, दस साल मुख्यमंत्री रह चुके हैं, यमुना अभी तक साफ क्यों नहीं हुआ? छठ पूजा भी आ रहा है तो फिर झाग वाले पानी में लोग छठ पूजा मनाने जाएंगे, क्या राय रखेंगे?
सर? इसका एजेंडा क्या है? ना मैं नाले साफ कराऊंगा, ना नालियां साफ कराऊंगा, ना जमुना की सफाई करूंगा, ना पार्कों की सफाई करूंगा, ना कूड़े का पहाड़ खत्म करूंगा। मैं खाली दिखाने के लिए आ, पैदल पथ होता है ना, जो फुटपाथ जिसे हम कहते हैं, सर्विस लाइन, वो जगह घेर घेर के वहां पे मोहल्ला क्लिनिक बनाऊंगा और लोगों को दिखाऊंगा मैंने इतने मोहल्ला क्लिनिक बनाए, आप ये जल भराव के अंदर घूमो, मच्छर डेंगू का आपको काटेगा, फिर आप यहाँ पे आओ, पैरासीटामोल की गोली लो, टेस्ट कराओ और ये रेशियो बढ़ाओ कि मेरे मोहल्ला क्लिनिक में एक दिन में एक हजार बंदों ने दिखाया। अरे भैया जी, तू बना दस बना पचास बना, लेकिन बीमारियां को दे रहा है, लोगों को मजबूर क्यों कर रहा है? तुम पहले बीमार हो और फिर मेरे अस्पताल आओ। आप जाइए किसी सरकारी अस्पताल, वहां पे आपको केस कौन से मिलते हैं? किडनी ट्रांसप्लांट के होते हैं, हार्ट ट्रांसप्लांट के होते हैं, किसके होते हैं? वहां पर आपको केस मिलेंगे फूड पॉइजनिंग के, मलेरिया के, डेंगू के, चिकनगुनिया के। और ये बीमारियां कहाँ पनपती है? जहाँ गंदा पानी इकट्ठा होता है, जहाँ कूड़ा कचरा गला हुआ होता है। ये वो इनने उसकी सफाई नहीं करनी। कल मेरे पीछे पड़ोस में चार घर छोड़ के किसी घर में सांप आ गया रिहायशी इलाके के अंदर, वो डर गए। अब मैं अपनी सोसाइटी का आरडब्ल्यूए का ज्वाइंट सेक्रेटरी भी हूँ। उन्होंने मुझे बोला, मैं कहा बच्चा, मैंने उसको फ़ोन किया, भैया जो हमारे यहाँ का था एमसीडी का कर्मचारी, मैं कहा भैया उधर कम से कम दस दिन हो गए झाड़ू लग रहा। उसका रिप्लाई मुझे क्या आता है, कह रहा भाई साहब दो ही मेरे पास कर्मचारी रह गए हैं, एक ही रेडी है, अब वो रेडी जब आएगी दूसरी तीसरी तब मैं देखूंगा। अभी यही चल रही है, अभी प्रूफ दिखा सकता हूँ मैं। आप बताइए, इसने एमसीडी को इतना लाचार कर दिया कि उसके बाद दूसरा ठेला नहीं है कूड़ा उठाने के लिए, कर्मचारी नहीं है उसके पास। आज दूसरी राजनीति कर रहा है, कौन सी? वो जो हमारे बाउंसर इसने रखे थे, उन मार्शल, उन पे पहले वो बेचारे गाड़ियों पे कपड़ा मार रहे, इसको नहीं दिखे। पहले वो जंतर मंतर से लेकर रेड लाइटों पे धरने दे रहे, तब नहीं दिखे। अब इलेक्शन नजदीक आ गए, इसने मार्शलों के लिए आवाज उठानी शुरू कर दी कि हम तो एलजी साहब के पैर पड़ जाएंगे। एक उनका सौरभ भादा पड़ भी गया पैर, और वो फोटो बड़े दिमाग से खींची गई। यार एक अब आप कुछ करने लगे हो, मुझे क्या पता आप क्या करने लगे हो, लेकिन एकदम प्री प्लान है कि मैं एकदम पैर पकड़ूंगा, कैमरा ओके रखना, और फोटो आ गई। अब ये दिखा रहे हैं कि भैया देखो हमने कैसे एलजी साहब के पैर पकड़ लिए। अब ए, एक परिवार के अंदर अगर एक मार्शल हमने जॉब दे दिया, उसके घर में चार परिवार भी है, चार वोट हो गए, ऐसे सौ को दे दिए तो चालीस हजार वोट ले गया। ये मूर्ख बनाने का काम है। अब ये आपको झुग्गी झोपड़ी जाते हुए दिखेंगे गरीबों के, उनकी पेंशनें नहीं आ रही, बुजुर्गों की, विधवाओं की पेंशनें रोक रखी हैं, लेकिन अब झुग्गी झोपड़ी जाते हुए दिखेंगे। बच्चों को स्कूलों में खाना अच्छा नहीं मिल रहा, पानी वाली दाल मिल रही है, लेकिन अब बच्चों को उठाते हुए दिखेंगे। जिसका बच्चा गुलाब जामुन से भी काला होगा उससे भी खूबसूरत बताते हुए दिखेंगे ये, क्योंकि इन्होंने बटरिंग करनी है।
अच्छा, दस साल पहले दिल्ली कैसी थी और अब कैसी है?
देखिए, पहले दिल्ली को आप उठा करके देख लीजिए, दिल्ली दिल दिल वालों की कही जाती थी, दिल्ली की राजधानी कही जाती थी। आज दिल्ली में कोई आता है ना, या तो उसके मुंह पे आपको मास्क लगा हुआ मिलेगा या ऐसे मुंह ढका हुआ मिलेगा, खुला घूमता हुआ आपको कोई नहीं देखेगा, आप कैमरा उठा लेना। ये हालत दिल्ली की कर दी इन्होंने। भैया शीला जी रही, उससे पहले भी कई सरकारें रही, लंदन ऐसा बना दिया कि बंदे पे बंदा चढ़ा हुआ है, कचरा ऐसा होता है कि एक लाइन में लोगों को चलना पड़ता है, है गलियां ऐसी हैं कि भैया जी उसके बीच में पत्ते हो गए और वो जो काई होती है, काई एकदम नहीं उगती।
वो तो कहते हैं लंदन बना दिए हम।
जब 10, 20, 25 दिन तक पानी इकट्ठा रहता है फिर उसमें काई उगती है, फिर उसमें डेंगू का मच्छर आता है, फिर उसमें ये कीड़े मकोड़े आते हैं। वो कैसे पनप रहा है? क्योंकि इनके कर्मचारी काम करके राजी नहीं है। उनको ये बताओ कि भैया जी ये दो कट्टे मेरे घर के मलबे के पड़े, इनको उठा दो, तो वो रिश्वत मांग लेगा, भैया मैं कूड़ा उठा देता हूँ, ये नहीं उठाऊंगा, इसके लिए दो सौ रुपये दो। ये उगाई का काम कर रही है Kejriwal सरकार, ये सच है। और ये मैं नहीं, आप तमाम कभी लोकल एरियाज में जाइए, आप मेरा नंबर लीजिए, मेरे एरियाज में एरिया में आइए, दिल्ली यूनिवर्सिटी पोश एरिया, जहां पता नहीं भारत के किस किस कोने से बच्चे पढ़ने आते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी, उस इस इलाके की आपको बात बता रहा हूँ। वहाँ का विधायक निकम्मा, वहाँ का ये जो अपने Kejriwal सरकार निकम्मी। अब ये कहते हैं सांसद, सांसद तो भैया उसका रोल क्या है, विधायकों का रोल है कॉलोनी के अंदर सीवर कौन डालेगा? विधायक।
सड़क कौन बनाएगा? कॉलोनी की विधायक। पार्क का नवीकरण कौन करेगा? विधायक। उसका फंड लगेगा। सांसद तो लगाएगा नए नए प्रोजेक्ट में। आप बताइए, उसमें इन्होंने घेरना किसको? एलजी को, भाजपा के सांसद को, मोदी को। अरे मोदी देश का प्रधानमंत्री, किसी गले मोहल्ले का प्रधानमंत्री थोड़ी ना उसको बुलाएंगे। इसने अपना टीकड़ा उतारना, इसने कोई नहीं लगाना काम।
अच्छा, लगभग चार महीने में चुनाव होना है, अगले चार महीने में आप aamaadmiparty को कहाँ देखते हैं?
अगले चार महीने में aamaadmiparty को हम गुमशुदा देखते हैं।
गुमशुदा।
बिल्कुल। अब ये सारे पता क्या करेंगे, मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से इनको लात पड़ेगी, अब ये जाएंगे पंजाब। पंजाब में जाकर ये मान साहब को कहेंगे जी आप बनो मुख्यमंत्री, Kejriwal जी को वहां से लात बन गई, उनको मुख्यमंत्री बनने दो। हम राष्ट्रीय पार्टी, हमारे से भाजपा डर गई, हमसे ये सारे डरे हुए हैं, मोदी का ये कर देंगे। हरियाणा जिसको अपनी मातृभूमि कहता है, मेरी माँ, मेरे, मैं हरियाणा का लोंडा हूँ भाई, हरियाणा का लड़का आ गया, हरियाणा वाले बता दिया तेरे जैसा लड़का ना चाहिए भाई हमें।
मतलब जहां चुनाव लड़ते हैं जमानत जब्त हो जाती है और सबको बताते हैं मैं बहुत बड़ी पार्टी हूँ।
देख लो भैया, जो रोल इन्होंने, जो एक कहते हैं माहौल इन्होंने मोदी के लिए बना दिया था ना कि महिला परेशान, पहलवान परेशान, अग्निवीर परेशान, युवा परेशान, बुजुर्ग परेशान, किसान परेशान, सब परेशान थे। और जब इतना माहौल बनता है और लोग इतने परेशान होते हैं ना, तो उस नेता की हालत पता है कैसी होती है, जैसी खुद Kejriwal की हुई जमानतें जब्त। जो 180 सीटों में चुनाव लड़ा, 90 यहाँ 90 वहां, एक सीट पर जीत गया तो झूम रहा है, एक सीट पर जीत करके झूम रहा है। जो यहाँ पर ले आए 48 सीटें, वहां पर ले आए मेरे ख्याल से सैंतीस अड़तीस सीटें, वो नहीं नाच रहे, वो जश्न नहीं मना रहे, लेकिन जो एक सीट लाया वो जश्न मना रहा है। वैसे ही जैसे वो 99 सीटें ला करके फेलियर बच्चा नाच रहा था।
चलिए कुछ नेताओं के नाम मैं बता रहा हूँ, जो शब्द आएगा बोलिएगा, ठीक है। पहला नाम है Atishi marlena,
धोखेबाज,
अरविंद Kejriwal, संजय सिंह,
एक्टर, संजय सिंह मेलो मेलोप्लेटर, राघव चड्ढा पढ़ा लिखा गवार,
राघव चड्ढा, पढ़ा लिखा गवार। 2025 चुनाव में दिल्ली में सरकार किसकी बन रही है?
भाजपा।
भाजपा की सरकार बन रही है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जैसे 7 सीटों पे हुई है वैसे ही अब 70 सीटों पे जमानतें जब्त कराएंगे ये।
जमानत जब्त यहाँ होने वाली के।